Hello students, Vaisweta Manishwari from Mother Shukshaniketan High School बच्चों आईए आपकी English की ग्लास से स्टार्ट करते हैं English की ग्लास में आज हम वही जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं उसी टॉपिक को हम एक बार रिवाइस करते हैं That is degree डिग्री बच्चों मैंने आपको पहले भी पढ़ाई है डिग्री में हमारी यहाँ पर positive degree, comparative degree और superlative degree हो दिया इसमें हम positive degree को comparative या superlative में change करके लिखते हैं मैंने आपको पताया था degree में जब भी हम comparative में change करते हैं तो उसमें हम ER का use करते हैं और superlative में हमेशा हम EST का use करते हैं ठीक है बच्चों? यह बात आपने समझ भी लिए होगी पहले भी पहले भी आपने करी है अब इसको हम एक बार और revise करके देखे हैं जो को यहाँ पर दिया है safe safe का यहाँ पर e इसमें पहले से add है इसलिए हम दुबारा e को यहाँ नहीं लेखाएंगे safe e r यह नहीं आप यहाँ पर double e लगाएंगे ठीक है? safe e st st लगाया? e पहले से हमारा लगा हुआ इसमें ठीक है? next है sharp sharp फिर हम नहीं यहाँ पर क्या लगाये comparative में? e r और superlative में e st ठीक है? number 3 होता है हमारा big big का comparative में क्या बनेगा? bigger ठीक है? तो इसमें हमारा क्या change हुआ? है तो भई ही same लेकिन यहाँ पर हमारा g जो है वो double हो गया ठीक है? superlative में भी और comparative में भी तो यह आपको ध्यान रखना है hot में भी same हमारा जुट्टी है वो comparative में भी t double हो गया और superlative में भी t double हो गया अब यहाँ पर comparative में क्या change हुआ है हमारा y की जगे क्या हो गया है? same superlative में भी y की जगे हमारी क्या हो गया है? i लेकिन आगे वही same er और est ठीक है बचो? यह समझ में आया आपको topic इसके बाद next topic है हमारा verb degree हमने पढ़ ली अब यहाँ पर हम पढ़ेंगे verb write the other two forms of the following verb हमें यहाँ पर verb की two forms लिखनी है other other form होती है verb की अलग-अलग sentences के त्रोग अलग-अलग use होती है ठीक है? यहाँ पर आपको मैंने present form दे रखी है आपको यहाँ पर past वनानी है और past zip in ठीक है? तो देखो present में यहाँ पर दिया है call call की यहाँ पर बनेगी called यहाँ पर दोनु जगे किसका use होगा बच्चों? ed किसका use होगा? ed तो यह क्या बन जाएगा? called यह होती है verb degree में हमने er और est का use किया था verb में हमारी ed का use होगा सभी में ठीक है? earn यहाँ पर भी earn earn use used used past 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 live lived lived ठीक है? number six पर आता है sit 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 का यहाँ पर हो जाएगा set क्या होगा? set sit का क्या होगा बच्चों? set यहाँ दूनों जगे क्या हो जाएगा? set s-a-t set number seven है come c-o-m-e come come का हमारा यहाँ पर बन जाता है came क्या बन जाता है? came इसकी past form होती है came और फिर यहाँ पर come ठीक है? फिर है last में has has का change होकर head बन जाएगा same दौनों जगे ठीक है बचों? तो यहाँ पर अच्छे से learn करने है ठीक है बचों? तो आपको मैंने degree पहले भी करा रखी आज दुबारा करा दी और एक नया topic verb का कराया है तो आप इसको अपनी copy में note down करेंगे और अच्छे से learn करेंगे बचों आज के लिए इतना ही thank you